चलिए शुरू करते हैं friends. What if class six honeysuckle से पोएम ली गई है और शैल सबस्टीन जो है इसके जो राइटर हैं, पोएट हैं, ये एक अमेरिकन पोएट है और इनका जो पूरा नाम है शैल सिल्वरस्टीन है। शैल सिल्वरस्टीन नाम के जो पोएट है ये, इन्होंने लिखी है ये पोएम। ये एक कार्टूनिस्ट भी थे, स्टोरी राइटर भी थे, ये मान के चले कि ये मल्टी टैलेंटेड व्यक्ति थे। तो चलो शुरू करते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर इसमें क्या है, what if में अगर क्या होता, अगर ऐसा होता, इस तरह से जो question है हमारे दिमाग में आते रहते हैं, बच्चों के बहुत दिमाग में आते रहते हैं इस तरह के question. तो उन क्वेश्चंस का ही एक तरह से ये जवाब है कि इस पोएम में क्या चीज़ लिखी हुई है। चलिए शुरू करते हैं। Last night I lay thinking here, यानी कि लास्ट नाइट मैं यहाँ पर सोच रहा था और लेटा हुआ था। Some what ifs crawl inside my ear, यानी कि कुछ what ifs, what ifs का मतलब कुछ ऐसे question कि क्या होता अगर, इस तरह के क्वेश्चंस मेरे दिमाग में आते हैं, धीरे से वो रेंगते हैं, यानी कि मेरे कान के अंदर वो गूंजने लगते हैं अपने आप ही। And pranced and partied all night long, और वो सब एक तरह से पार्टी करते हैं, पूरे मतलब दिमाग को घुमा के रखते हैं, ठीक है, बार बार वो दिमाग में कौंधते रहते हैं, आते रहते हैं। And sang their same old what if song, और वो सेम सॉन्ग वो गाते हैं, अर्थात क्या है कि वही question बार बार मेरे दिमाग में सर्कुलेट होता रहता है, बार बार दिमाग में आता रहता है। What if I am dumb in school, क्या होता कि अगर मैं स्कूल में डम्प हो जाता। डम्प का मतलब होता है गूंगा, डम्प का क्या मतलब होता है गूंगा। तो क्या होता मैं अगर स्कूल में गूंगा हो जाता। What if they have closed the swimming pool, और क्या होता कि अगर उन्होंने स्विमिंग पूल को बंद कर दिया होता, जिस स्विमिंग पूल में हम एंजॉय करते हैं, अगर उसको बंद कर दिया होता। What if I get beat up, और क्या होता अगर मुझे पीटा जाता। तो इस ये बहुत सारे question फ्रेंड्स हमारे दिमाग में आते रहते हैं, क्या होता है ऐसा हो जाता। तो बीट अप का मतलब यहाँ पे पीटा जाता। What if there is poison in my cup, और क्या होता अगर मेरे कप में जिसमें मैं दूध या चाय या कॉफ़ी पीता हूँ उसमें कोई पॉइजन डाल देता या उसमें पॉइजन होता। What if I start to cry, और क्या होता अगर मैं रोना शुरू कर देता, चिल्लाना शुरू कर देता। What if I get sick and die, क्या होता अगर मैं बीमार हो जाता और मर जाता। इतने सारे क्वेश्चंस दिमाग में आते रहते हैं फ्रेंड्स हमारे दिन भर, तो उन्हीं क्वेश्चंस का एक हिस्सा है। What if I flunk that test, और क्या होता अगर मैं उस टेस्ट में फेल हो जाता। फ्लंक का मतलब यहाँ पे फेल होना है। What if green hair grown on my chest, और क्या होता अगर मेरी छाती के ऊपर हरे बाल उग आते। नेचुरली क्या होता है कि हमारी छाती पर बचपन में तो बाल होते नहीं हैं, बड़े होकर के बाल होते हैं, तो क्या होता अगर मेरी छाती पर इस तरह के हरे हरे बाल उग जाते। What if nobody likes me, और क्या होता कि कोई मुझे पसंद ही ना करता। ये भी एक परेशानी हो सकती है। कई बार हमें लगता है कि अरे कोई मुझे पसंद नहीं करता है, तो क्या होता है ऐसा कि अगर मुझे कोई पसंद नहीं करता। What if a bolt of lightning strikes me, क्या होता कि जो आसमान की बिजली है वो कड़कड़ाती हुई मेरे ऊपर गिर जाती। What if I don't grow taller, और क्या होता कि अगर मैं बौना ही रह जाता, मैं बड़ा ना होता। तो ये भी एक मुश्किल भरी बात है, मुश्किल भरा question है कि क्या होता अगर मैं बौना रह जाता, अर्थात मेरी ग्रोथ ही ना होती। What if my head starts getting smaller, और क्या होता अगर मेरा सिर अपने आप छोटा होता चला जाता। कहने का मतलब ये है कि दिमाग में इस तरह के अजीब क्वेश्चंस हमारे दिमाग में आते रहते हैं। क्या होता मेरा सिर अचानक से छोटा होता चला जाता। What if the fish won't bite, और क्या होता कि अगर जो है जो मछली होती है वो ना काटती, जबकि मछली काट लेती है कई बार, तो क्या होता अगर मछली ना काटती। What if the wind tears up my kite, क्या होता अगर जो विंड है, हवा है, तेज़ हवा का झोंका मेरे पतंग को फाड़ देता। What if they start a war, और क्या होता अगर वो एक युद्ध शुरू कर देते। What if my parents get divorced, क्या होता अगर मेरे पेरेंट्स जो हैं अलग हो जाते, डाइवोर्स हो जाता, उनमें तलाक हो जाता। What if the bus is late, क्या होता अगर बस लेट हो जाती। बहुत सारे question फ्रेंड्स, इतने question होते हैं बच्चों के दिमाग में, तो उन्हीं क्वेश्चंस का एक हिस्सा है और इसको एक पोएम में उतार दिया है। What if my teeth don't grow in straight, और क्या होता अगर मेरे दांत सीधे न उगते, टेढ़े मेढ़े उग जाते, तो बड़ा जो अजीब सा लगता, फेस जो है बड़ा अजीब सा हो जाता। What if I tear my pants, और क्या होता कि अगर मेरी पैंट फट जाती।
बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है ना, सब मजाक उड़ाते, हंसने लगते सब। What if never learn to dance, और क्या होता कि मैं कभी भी डांस ना सीख पाता। Everything seems swell and then the night time what if strikes again. और चलो कई बार ऐसा होता है कि सब कुछ ठीक ठाक चल रहा होता है, and then the night time, और उसी समय रात को what if strikes again, और फिर से जो what if है वो दिमाग में आ जाती है। यानी कि एक question चलो रात में आ जाते हैं, फिर अगले दिन सुबह होती है और सुबह हम फिर नॉर्मल लाइफ में आ जाते हैं। लेकिन क्या होता है कि जैसी रात होती है और हम सोने को जाते हैं तो what if question ये हमारे दिमाग में दोबारा से आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स इस पोएम में इतना ही है। ये क्वेश्चंस जो हमारे दिमाग में चलते रहते हैं तो ये निराधार question होते हैं, इनका कोई रिप्लाई नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता है रिप्लाई? क्योंकि ये question अजीब होते हैं, इनका जवाब भी अजीब ही होगा, तो उसमें हमें परेशानी खड़ी हो सकती है। तो फ्रेंड्स इसलिए इस पोएम को ध्यान से पढ़ें थोड़ा, ठीक है फ्रेंड्स। इसमें कुछ question भी हैं। Who is the speaker in the poem? यहाँ पे ये Shel Shel Silverstein, sorry Shel Silverstein है यहाँ पे ये पोएम, शेल सिल्वरस्टीन इसका नाम है। तो ये पोएट है यहाँ पर, ठीक है, अमेरिकन पोएट है। तो यहाँ पे हु की जगह हम ये शेल सिल्वरस्टीन लगा देंगे। With your partner list out the happenings the speaker is worried about. इसमें जो जो हैपनिंग्स है वो हमें यहाँ पे लिखनी है, जिसके बारे में जो राइटर है वो परेशान है, स्पीकर जो है वो परेशान है। Why do you think he she has these worries? Can you think of ways to get rid of such worries? आपको क्या लगता है कि ये ऐसा क्यों आता है दिमाग में? ये कॉमन question है, जब बच्चे होते हैं तो उनके दिमाग में आते रहते हैं, और इनसे छुटकारा पाने के लिए है कि हम अपने आप को थोड़ा बिजी कर लें, पढ़ाई करें, ठीक है, या कुछ और अच्छी सी बात सोचते रहें, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरह से ये एक पोएम यहाँ पर पूरी होती है। Thank you friends.